सब्सक्राइब करें आयूब टेक को और इस वे लाइकन को दावार हमारे लेटेस वीडियो सब्सक्राइब ले देखने के लिए वीडियो को अच्छों करते हैं आग से नियुक्त भंड़ करने से सबसे पहले आपको अपने वी यह ज सब्सक्राइब लिए अटि ने लिए क्या आपने अइद कर सकते हैं वीडियो को मिल जाएगा अब इस वीडियो को देखकर अपने blogger blog post में responsive table को add कर ले सबसे पहले इस next video में आपको बताऊँगा कि आप अपने blogger blog post में responsive table add करने के बाद आप responsive table को edit कैसे कर सकते हैं friends blogger blog post में responsive table edit करने के लिए सबसे पहले आपको इस website पर आना है आपको इस website कर लिंक description मिल जाएगा आपको इस website पर आने के बाद यहां पर आपको नीचे scroll करना है और नीचे scroll करने के बाद है यहां पर बतायागा है कि आप ब्लोगर ब्लोग पोस्ट में responsive table को कैसे edit कर सकते हैं तो फ्रेंट यहां पर आप इस article को पड़के भी आपको इस website पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे scroll करना है और नीचे scroll करने के बाद यहाँ पर कुछ take दिएगा है तो आपको उन takeों को पहले अच्छे से समज़ना होगा तो जैसे कि यहाँ पर दिख रखते हैं HTML take शुरू और बन करने का तरीका तो यहाँ पर जो take हैं तो tier day को आपको इस तरीके से शुरू करना है, और आपको tier day को इस तरीके से बंद करना है और tier day का full form होता है table row, इसका जो use होता है, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ, इस code को ऩौन करके आप table की landscape box बना सकते हैं है तो फिर अखर आखर आप इस tiya take को इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर जो यह एक टेवल की रो देख रहे ले इसके question करते है अब इस तरीके से टेवल। इसके से तरीके से typo से बंध करना है तो censatch का फुल फॉर्म होता है टेवल हेडर और जो इसका यूज होता है देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ इस कोड को इस्तमाल करके आप टेवल रो में एक बोक्स और बेग्ग्राउंड करको एड़ कर सकते हैं तो फिर्ण अगर आप टी एस टेग को यूज करते हैं तो आप करना है और टीडी टेक को इस तरीके से बंद करना है और टीडी का फुल फॉर्म होता है टेवल डिवीजन इस टेक को इस्तमाल करके आप टेवल रो में एक बोक्स बना सकते हैं अगर आप टीडी टेक का यूज करते हैं तो आप टेवल रो में यानिकि यहां पर टिया टेक के अंदर आप T D में एक box बना सकते जैसे कि यहां देख सकते हैं यहां पर यह box बना ही T D की साहता से बना है any friends यहां पर आप देखेंगे html take को शुरू करने के बाद उस take को हमेशा बंकरना होता है तो आपको take को बंकरना भी होगा तब टेबल क्रियेट होगा तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इन टेक के बारे में अच्छे से जानकारी हो गए होगी अगर आपको अभी भी इन टेक के बारे में अच्छे जानकारी नहीं होई है तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रही है मैं आपको आगे अच्छे से बता और आपको बीच में करनी है यहाँपर हम आगे क्या बताए लेते हैं आगे क्या बताया है तो फिन आपकर देख सकते हैं यहाँ पर y helt फि kon jaar टेबल का और यहां पर यह ऐंड़ल का टेग यह फार बंद हुआ है इसके बीच में कोडिंग की गए दिन्हां देख सकते हैं टिया टेग तो मैंने आपको बता है यह थिय। होता है यह यह तेवल में लेन इसके बॉक्स लाने के लिए होता है जि तो यहां पर आप देख किते हैं यहां से यह जो यह सुन्ह time यहां पर about से यहां पर यह पूरा बोक्स यह की साइयता से हुआ है और नियुक्स की है पड़ाय करता है यहां आप टेबल रो में बोक्स बना सकते हैं और उसके अनर बेंग्राउंड कलर सकते हैं तो यहां पर लिख सकते हैं हमने यहां पर लिखेzeit टी-eHS टे को बंद कर दिया आ है तो फिर्ण पर देख सकते हैं जो एक्जांपल हुआ है इए पर बेक्ग राउं कलर भी आ घाए यहां से यहां से तक एक बोक्स भी बंद चुका है तो फ्रेंस आपर हम आगे देख लेते हैं तो यहां पर आप नीचे स्कूल करेंगे तो फ्रेंस आपको इस पोच्ट में सारी जानकरी मिल जाएगी तो फ्रेंस आप आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर बंद किया गया है और इसकी बीच में कोडिंग की गई है देख सकते हैं पहले Tited, यानि कि Titek को यहां शुरू किया गया है और यहां से बंद किया गया है और Titek की बीच में यह Tantek का थेख का इस्तेमाल किया गया है यानि जो Tatek होता है वो एक लेंड के बोक्स यानि यह पूरा एक box लाइन से बनाने के लिए किया जाता है अब देख सकते हैं जैसे कि यह इसके अंदर यह THT का स्थिमाल किया गया है तो इसमें जो THT का स्थिमाल किया गया है यह background कलर लाने के लिए किया गया है और एक box बनाने के लिए किया गया है फ्रेंस यहां पर एक तेक को दूसरी बार स्टार्ट करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर यहां पर टीडी का टेक का यूज के गया है तो यहां पर टीडी टेक की साहता से यहां पर एक बॉक्स बन गया है देख सकते हैं त्यां आपर बन चुका है तरह पर अब आप नीचे आप आपको का टीक्हां पर यहां पर टेबल बन हुआ है इस के बीच में देख सकते हैं यहां से यहां तैक देखसकते हैं यहां से यहां तक कर यहां पर यहां इसके अदरब को यहां इसके अंदर कर यहां से बंद किया गया जिसकी वजह से यहां पर यह एकowo div उसके अंदर देख सकते हैं यह यह एक इसित्वाज के गए जिससे यहां पर ग्ड़ now कट्रोंड को और अधल हो गया है बोज सकते हैं और यह Super hers हम ने लोग्स मनागहुत हो थिछ आइक इक एक बोक्स बना दिये गए तो फिर जहां पर आप देख सकते हैं ती सरह नमबर का है ती सर नमबर का है एक बोक्स बना वहाई डाल दिये हैं देख सकते हैं हमने इसी में टी एस टेक को भी ला दिया यानि कि इस टी आर टेक की बीच में हमने टी एस टेक को भी डाल दिया है जिसकी सायता से यहां पर एक बोक्स को साथ एक बेग्राउंड कलर भी आ चुका है तो फिर देख सकते हैं आपको इस तरीके से करना है यहां प box तो आई गया है और यहां पर background color भी आ चुका है तो फेले आपको इस website पर आने के बाद यहां पर आपको सबसे पहले इस HTML code को यहां से पूरा यहां तक copy कर लेना है और copy करने के बाद यहां पर आपको इसकी पीच में editing करनी है यानि कि आपको इसकी पीच में coding करनी है आपको इसी तरीके से coding करनी है मैंने आपको अच्छे समझा दिया है कि कौन से take कहाँ पर इस्तेमाल करना है कौन से column बढ़ाने यह यूज करना है और आपको किस take कर इस तेमाल करके बेक्राउंड कलर को किसी box में कैसे ला सकते है यही म आपके ब्लोगर ब्लोग पोस्ट में एक रिस्पोंसिफ टेबल एडिट हो जाएगा तो फ्रेंट्स आपको यह वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताएगा लाइक करी सब्सक्राइब करिए ताकि आप आने वाली डेली वीडियो देख पाएं तो फ्रेंट्स मिलते है अगली वीडियो में थैंकि फॉर वॉचिंग